So what's up guys, this is Sameer and you are watching Technical Wiz channel. तो गाइस इस वीडियो में मैं आपकी सारी क्वेरीज क्लियर कर दूंगा Amazon Flipkart Sale से। और यहां पर आप बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, भाई मेरे पे इतनी ज्यादा मैसेजेस आ रहे हैं, हर कमेंट आ रहा है कि भाई iPhone 11 बाय करें, iPhone 12 बाय करें, iPhone 13 बाय करें, और यहां पर क्या इनसे लेना परचेस करना सेफ होता है, क्या हमें प्रिकॉशंस रखने चाहिए, सारी चीजें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। यहां पर सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं, यहां पर आपको iPhone 11 जो है वो यहां पर आपको Amazon पे करीब 38,000 का मिल रहा है। यहां पर 39 लिखा है, लेकिन इसके अंदर कुछ हजार दो हजार का डिस्काउंट भी मिल रहा है अगर आपके पास एच डी एफ सी और इन सब के बैंक डिस्काउंट है तो ठीक है। तो यहां पर इसके बारे में बता रहा हूं कि ये लेना सही है या नहीं, ठीक है। वहीं आपको मैं iPhone 12 की बताता हूं। iPhone 12 कल रात को मैंने देखा था तो 48,000 का था, इस पर भी प्राइस बढ़ चुका है 1000 रुपीज, लेकिन अभी भी ये 48 का मिल रहा है अगर आपके पास एक्सिस बैंक या आईसीआईसीआई बैंक का कार्ड है तो, ठीक है। अब यहां पर ये 50,000 का है, ये 38,000 का है iPhone 11, और iPhone 13 तो मिल ही नहीं रहा भाई। iPhone 13 में पता नहीं क्या हो रहा है, iPhone 13 तो मिल ही नहीं रहा। यहां पर जो मैंने खरीदा था ये iPhone 13 है, ये iPhone 13 आपको सिंपली मैं मुझे पड़ा था 74,000 का, 128 जीबी वेरिएंट। और मोस्ट आस्क क्वेश्चन, भाई iPhone 11 लें या फिर iPhone 12 बाय करें। भाई देख लो, ये iPhone 11 के डिस्प्ले है और ये iPhone 12 की डिस्प्ले है, ठीक है। अभी यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं दोनों की डिस्प्ले क्वालिटी, ये देख लो, जमीन और आसमान का फर्क आपको इनकी दोनों की डिस्प्ले क्वालिटी में फर्क पड़ जाएगा। बोलोगे तो iPhone 13 है, अब भाई iPhone 13 और iPhone 12 की डिस्प्ले एकदम सेम है, नॉच थोड़ी सी छोटी है। बाकी आप देख सकते हैं इसमें कितनी मोटी मोटी बेजल्स और कितना शार्प कलर है iPhone 12 का, और यहां पर iPhone 11 का देख सकते हैं थोड़ा सा फीका पड़ रहा है क्योंकि इसकी एलसीडी डिस्प्ले है, इसकी जो है यहां पर सुपर रेटिना ओलेड डिस्प्ले है iPhone 12 की। तो यहां पर मेरे हिसाब से अभी करंटली अगर आपका बजट 50,000 का है ना तो आप कंफ्यूज हैं iPhone 11 बाय करें या फिर iPhone 12 बाय करें। तो भाई मेरे हिसाब से ना जल्दी से iPhone 12 बाय कर लो अगर आपका 50,000 का बजट है। लेकिन अगर आपके अंडर 40,000 ढूंढ रहे हैं, कोई ऐसा फोन बता दो अंडर 40,000 जो जिसने आग लगा रखी हो, भाई अंडर 40,000 ना iPhone 11 आग लगा रखी है। और ये iPhone 11 अगर आप अभी भी 40,000 के अंडर, मैं सबको रिकमेंड करूंगा कि भाई iPhone 11 बाय कर लो, कोई एंड्रॉइड फोन बाय मत करना, इससे जबरदस्त Value For Money product नहीं है iPhone 11 से अच्छा, और आराम से 5 साल फ्यूचर प्रूफ है, 5 साल तक अपडेट मिलेंगे आपको। वहीं अगर आप थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हो, 10,000 रुपए एक्सटेंड करने आपको iPhone 12 मिल जाएगा, 10,000 रुपए वर्थ है, बिल्कुल वर्थ है। सुपर रेटिना ओलेड डिस्प्ले, 5G, ठीक है। यहां पर कैमरा कैमरा के अंदर नाइट मोड मिलेगा iPhone 12 में, दोनों के अंदर, इसमें भी इसमें भी। यहां पर ये चीज आपको इतना मेजर अपग्रेड है ना नाइट मोड का और इन सब चीजों का, छोटी छोटी चीजें लेकिन बहुत ज्यादा अपग्रेड है ये सब चीजें। और यहां पर 5G का सपोर्ट आपको ऑब्वियसली मिल रहा है। इससे फायदा यह है कि आप आराम से 2-3 साल बाद जब 5G launch होगा तो आपको चेंज करने की फोन जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने iPhone 12 बाय किया है तो, ठीक है। अब रही बात यह कि भाई क्या Amazon से फ्लिपकार्ट से बाय करना सेफ रहेगा। भाई देखो, मैंने ये iPhone 13 अनबॉक्स किया है आपके सामने Amazon से बाय करके, हाँ बिल्कुल सेफ होता है, ठीक है। बस आप एक चीज कर सकते हैं, आप ना जैसे कोई डिलीवर लेकर आया तो भाई उसको रोक ले वहीं और उसके सामने ही एक वीडियो बना ले छोटी सी अनबॉक्स करके, हाँ भाई फोन निकला है इसके अंदर से या नहीं निकला, डिलीवरी बॉय के सामने ही। तो आपको भी, क्योंकि अगर नहीं निकला तो वहीं के वहीं, वैसे ऐसा कम होता है, बहुत कम होता है ऐसा चांस, ठीक है। वो ऐसा कह सकते हैं यार पता नहीं कैसा होता है। मैंने तो भाई देखो मेरे जानने में तो अभी तक नहीं हुआ। हाँ यूट्यूब पे मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी थी, वो हर साल का एक दो बंदा कोई ना कोई होता ही है। तो मेरे हिसाब से तो भाई सेफ है कंप्लीटली, बट आप वीडियो बना सकते हो, ठीक है। मेरे साथ अभी तक ना मेरी जान पहचान में किसी के साथ ऐसा नहीं हुआ कि उसने फोन मंगाया और उसके अंदर से फोन ही ना निकला हो या कुछ और निकल गया हो, तो हाँ बिल्कुल सेफ है, ठीक है। अब कंक्लूजन कंक्लूड कर दूं, most value for money phone कौन सा है? iPhone 12। Under 40,000 best phone कौन सा है? iPhone 11, ठीक है। क्या iPhone 13 की तरफ जाना चाहिए? भाई iPhone 13 तो मिल ही नहीं रहा, तो iPhone 13 में अगर आपका बजट है तो भाई मैं कुछ कह नहीं सकता, मैंने तो iPhone 13 ले रखा है, लेकिन हाँ 74 के अंडर मिल रहा है, 74,000 में मिल रहा है, one twenty eight G B iPhone 13, go for it, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि जिसके पास बजट है तो यार वो फिर प्रो मैक्स क्यों ना खरीदे। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ जिनका बजट स्ट्रिक्ट है और Value For Money product ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो भाई मैंने दोनों चीजें क्लियर कर दी, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आती। Amazon से बाय करिए, फ्लिपकार्ट से बाय करिए, कोई फर्क नहीं है भाई, ठीक है। और वीडियो बना लेना बस जब ले रहे हो फोन को, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। किसी के साथ ऐसा मैंने अभी तक तो नहीं सुना कि किसी का फोन नहीं निकला हो, ठीक है। तो यहां पर अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक कर देना। See you soon in next video.